समर्पित व्यक्ति जो है वो दुनिया में कभी भी गरीब नहीं रह सकता। मैंने एक बात समझी है, यदि आप समर्पित हो इसका मतलब आप जिंदगी में जरूर आगे बढ़ोगे और आप इतने महान बनोगे कि आपका भगवान आपसे पीछे रह जाएगा जिसके प्रति आप समर्पित हो, और आप आगे बढ़ जाओगे। मैं इसकी एक कहानी सुनाता हूँ छोटी सी। आपने दो पात्रों के नाम सुने होंगे इतिहास में, हमारे शास्त्रों में, एक है अर्जुन, दूसरा है हनुमान। कितने लोगों ने सुने हैं दोनों नाम? अर्जुन श्री कृष्ण का भक्त था और हनुमान जी राम के भक्त थे, और दोनों के काल में जो है लगभग साढ़े सात हजार वर्षों का फर्क है। उस हिसाब से साढ़े बारह हजार साल पहले वो और साढ़े पाँच हजार साल पहले ये। साढ़े सात हजार सालों में कितना अंतर आया कि हनुमान जी को राम जब भी कुछ बोलते थे कि हनुमान संजीवनी बूटी लानी है, बोलते थे जय श्री राम और उड़ गए। कुछ नहीं पूछा कहाँ जाना है, क्या करना है, कितने ग्राम की होगी, कौन सी जगह मिलेगी, उसका एड्रेस दे दो, नेविगेशन दे दो, नहीं मिला तो आपको फोन कर सकता हूं क्या। इट्स बिट्स किंतु परंतु कोई है ही नहीं। और जब भी अर्जुन को कुछ भी बोला कि युद्ध लड़, अरे बोला प्रभु पहले गीता तो गाओ, क्यों लड़ना है? समझ आ रहा है कि नहीं आपको? और युद्ध लड़वाने के लिए 18 अध्याय 700 श्लोक सुनाने पड़े भगवान श्री कृष्ण को, अपना विराट रूप दिखाना पड़ा, तब पट्टा माना। समझ आ रहा है आपको? तो इस बिजनेस में no need to Arjun, need to Hanuman. क्या जरूरत है? हनुमान बनने की जरूरत है। हनुमान ने कोई क्वेश्चन नहीं पूछा। मैं क्या था अपने अपलाइन का? हनुमान। मैंने कहा आप बता दो करना क्या है, आधे रास्ते वापस आना, पैर सर के बल खड़े होना है, कौन सी किताब पढ़नी है, कहाँ जाना है, क्या करना है, कितने लोगों से बात करनी है, आप बोल दो। मैंने कहा वो सब करने के लिए हम तैयार हैं, अपन को बस क्या चाहिए, अथाह रोकड़ा चाहिए। क्या चाहिए? अथाह रोकड़ा चाहिए। वो सब चाहिए जो जिंदगी में आज तक खानदान में किसी ने पाया नहीं, किसी को मिला नहीं, वो सब कुछ होना चाहिए। काम भी ऐसा दे दिया भगवान ने कि किसी के हाथ नहीं जोड़ने पड़ते। अभी पहले मैं कोचिंग चलाता था, लोगों की ठोड़ियों में हाथ डालता था, बेटा मुन्ना लल्लू पप्पू अपने पापा को बोलना डेढ़ सौ रुपये उधार हो गए हैं, एक महीने के तनख्वाह चढ़ गई है तुम्हारी कोचिंग की, वो वापस लौटा दें। अब पप्पू सुन रहा है क्या? पप्पू को आज तुम पप्पू बोलोगे, पंद्रह दिन पप्पू घर जाके बोलेगा पंद्रह दिन बाद। समझ आ रहा है आपको? तो ये स्थितियां थी। तो आज मैं आपके सामने हूं, दस हजार की सोच लेके आने वाला devendra sharma इस बिजनेस में आ गया, काम करने लगा, नेटवर्क बनने लगा।